Welcome back to our YouTube channel Tech Guide Wasim. आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप अपना आधार कार्ड नंबर अपने voter ID card के साथ लिंक कैसे करोगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी आपसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो प्लीज़ आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आपको आना होगा अपने मोबाइल, पीसी या कंप्यूटर के ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा nvsp portal. nvsp portal search करने के बाद आपके सामने नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे फॉर्म नंबर सिक्स एक ऐड कर दिया है, information of Aadhaar number by existing electors. तो आपको यहाँ पे साइड पे एक ऑप्शन आ रहा है लॉगिन का, तो आपको इस पे क्लिक कर देना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद अगर आप पहले से ही रजिस्टर्ड हो नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल से, तो आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी, पासवर्ड और कैप्चा फिल करना होगा और लॉगिन कर देना। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो इस साइट पे, तो आपको यहाँ पे don't have account, register a new user पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना है और यहाँ पे आपको अपना कैप्चा फिल करना है। मोबाइल नंबर और कैप्चा फिल करने के बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक, सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया। ओटीपी फिल करने के बाद आपको वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना है। वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको I have epic number पे क्लिक करना है। I have epic number पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना voter ID card number fill करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी फिल करनी है। उसके बाद आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड आपका जो है वो मस्ट बी सिक्स कैरेक्टर्स रहने वाला है। उसमें एक स्पेशल लेटर भी रहेगा, एक लोअर केस और अपर केस भी रहेगा। कंफर्म पासवर्ड फिल करने के बाद आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद आपकी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया है और कैप्चा डालना है और लॉगिन कर देना है। मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालने के बाद आपको लॉगिन पे लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ से आप अपना इलेक्शन कार्ड डाउनलोड कर सकते हो, voter ID card. उसके बाद आपको यहाँ पे तीसरा ऑप्शन जो आ रहा है, information of Aadhaar number existing electors, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है Form 6B। यहाँ पे आपको letter of information Aadhaar number for proposals electoral roll authentication, यहाँ से आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद उसके बाद आपको यहाँ पे ये फॉर्म फिल कर देना है। फॉर्म फिल करने के बाद आप अपना ये जो फॉर्म है ऑफलाइन अपने बीएलओ या तहसील ऑफिस से अपना आधार कार्ड नंबर जो है वो voter ID card के साथ लिंक कर सकते हो। इस वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप online voter ID card के साथ आधार नंबर लिंक कैसे करोगे। तो आपको यहाँ पे फॉर्म बी यानी Form 6B पे क्लिक करना है। Form 6B पे क्लिक, इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका स्टेट असेंबली पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूएंसी आपकी सारी डिटेल्स आ जाएगी। सारी डिटेल्स आने यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और यहाँ पे आपको I have Aadhaar number पे क्लिक करना है। आधार नंबर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर फिल करना है। यहाँ पे आपको अपनी प्लेस फिल करनी है और यहाँ से आपको अपना कैप्चा फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करना है। प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद आपकी सारी डिटेल्स आ जाएगी। सारी डिटेल्स आने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद इसके बाद आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद आपकी डिटेल्स चेक की जाएगी। डिटेल्स चेक करने के बाद आपका जो फॉर्म है वो इम्प्रूव कर दिया जाएगा। इम्प्रूव करने के बाद आपके VOTER ID के साथ आपका आधार नंबर लिंक कर दिया जाएगा। और ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसे लगी वीडियो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।